नमस्कार दोस्तों, current affairs revision for prelim 2020 में आपका स्वागत है। Miscellaneous current affairs के रिवीजन का ये हमारा दसवां लेक्चर है। इस वीडियो में हम मार्च महीने के Miscellaneous current affairs को रिवाइज करेंगे। डिस्कशन का first important article N ninety five respirator से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? देखो, कोरोना वायरस के इन्फेक्शन के टोटल 28 केसेस अब सामने आ चुके हैं इंडिया में। तो इस एन नाइन्टी फाइव रिस्पायरेटर की डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। प्राइस इस वजह से इसके काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं मार्केट में और काफ़ी नकली एन नाइन्टी फाइव रेस्पिरेटर भी मार्केट में सामने आ रहे हैं। ये क्या है? ये देखो, रिस्पायरेटरी प्रोटेक्टिव डिवाइस है। हवा में हम सांस लेते हैं, काफ़ी पोल्यूटेड पार्टिकल्स या फिर वायरसेस जो हैं वो हमारी बॉडी में एंटर कर सकते हैं। तो हवा को फिल्टर करने के लिए इस रिस्पायरेटर का इस्तेमाल किया जाता है। ये एक प्रकार से मास्क है, काफ़ी क्लोजनेस के साथ फेस के साथ अटैच हो जाता है ये मास्क। इसके अलावा देखो 0.3 माइक्रोन्स जितने छोटे पार्टिकल्स को भी फिल्टर आउट किया जा सकता है इस रिस्पायरेटर के द्वारा, और ऑलमोस्ट 95% पार्टिकल्स को फिल्टर किया जा सकता है और 5% पार्टिकल्स फिर भी बॉडी में एंटर कर सकते हैं। मतलब 100% गारंटी नहीं होती कि इस मास्क के लगाने के बाद कोई भी हार्मफुल पार्टिकल बॉडी में एंटर नहीं करेगा रिस्पिरेटरी सिस्टम की सहायता से। नेक्स्ट बात, इन रिस्पिरेटर्स को बच्चों के लिए और वो लोग जिनके फेस पर बाल होता है, बाल होते हैं, उनके लिए डिज़ाइन नहीं किया जाता। क्योंकि देखो कहाँ गया वो, जो बच्चे होते हैं उनके फेस पर ये रिस्पिरेटर ठीक से अटैच नहीं होता, थोड़ा गैप रह जाता है जहां से पार्टिकल्स एंटर कर सकते हैं बॉडी में। उसी प्रकार से वो लोग जिनके फेस पर बाल होते हैं उनके अंदर भी एंटर कर सकते हैं पार्टिकल्स, क्योंकि थोड़ा सा गैप फिर भी रह जाता है। क्योंकि शुरुआत में हमने डिस्कस किया इस रिस्पिरेटर की जो क्वालिटी है वो यही है, फेस पे काफ़ी ज़्यादा क्लोजनेस के साथ ये जो मास्क है वो अटैच हो जाता है। लास्ट में एक बात ये कही जा सकती है, अल्दो देखो काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है ये रिस्पिरेटर, बट गारंटी नहीं दी जा सकती कि इस रिस्पिरेटर को लगाने के बाद वायरस जो है वो एंटर करेगा ही नहीं या फिर हार्मफुल जो पार्टिकल्स हैं वो बॉडी में एंटर करेंगे ही नहीं, क्योंकि 5% का स्कोप फिर भी रहता है। आर्टिकल मैक बाइंडिंग से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? सात महीनों के बाद इंटरनेट कनेक्टिविटी कश्मीर में रिस्टोर कर दी गई है, लेकिन एक कंडीशन के साथ, मैक बाइंडिंग। क्या मतलब है मैक बाइंडिंग का? पहले हम मैक एड्रेस का मतलब जानते हैं। मैक का पूरा नाम है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। देखो, हर एक डिवाइस में हार्डवेयर को आइडेंटिफाई करने के लिए एक नंबर होता है जिसे मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस कहा जाता है। मैं फिर से बोलता हूँ, हर एक नेटवर्क से संबंधित डिवाइस को आइडेंटिफाई करने के लिए एक एड्रेस होता है जिसे मैक एड्रेस यानी मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस कहा जाता है। और जबकि आपको यह भी पता है, इंटरनेट एक्सेस करते वक्त हर एक डिवाइस को एक आईपी एड्रेस भी दिया जाता है। तो मैक बाइंडिंग का मतलब ये है, मैक एड्रेस और आईपी एड्रेस को आपस में बाइंड करना, मतलब किसी भी आईपी एड्रेस से सभी जो रिक्वेस्ट हैं तभी सर्व होगी अगर वो आईपी एड्रेस किसी पर्टिकुलर मैक एड्रेस के डिवाइस से अटैच्ड है। सिंपल भाषा में बात करें, मान लीजिए कोई आईपी एड्रेस है one nine two one six eight point something something, तो इस आईपी एड्रेस से कोई रिक्वेस्ट आती है कि ये वेबसाइट ओपन करनी है, तो देखा जाएगा इस आईपी एड्रेस के साथ जो मैक एड्रेस जुड़ा हुआ है क्या वहीं से रिक्वेस्ट आई है। अगर वहीं से रिक्वेस्ट आई है तो तो वेबसाइट ओपन होगी, लेकिन अगर कोई और डिवाइस का इस्तेमाल किया जा रहा है, मैक एड्रेस अलग है और आईपी एड्रेस ये है, तो फिर वेबसाइट ओपन नहीं होगी। इससे भी ज़्यादा सिंपल भाषा में बात करें, जब हम नई जगह पे जाते हैं तो हम वाईफाई का पासवर्ड मांगते हैं। भाई वाईफाई का पासवर्ड देना, मोबाइल में वो पासवर्ड फिल करते हैं और वाईफाई को एक्सेस करने लगते हैं। लेकिन कश्मीर में ऐसा नहीं चलेगा। किसी पर्टिकुलर आईपी एड्रेस से कोई डिवाइस अटैच्ड होगा और उसी डिवाइस से इंटरनेट चलेगा, बाकी डिवाइसेस से वो आईपी एड्रेस का इंटरनेट नहीं चलेगा। ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि अकाउंटेबिलिटी फिक्स हो, कोई एंटी नेशनल पर्पज से इंटरनेट का इस्तेमाल ना कर सके, ये इंश्योर करने के लिए मैक बाइंडिंग का प्रोविजन कंपलसरी किया गया है कश्मीर में इंटरनेट को एक्सेस करने के लिए। Next article animal protection index से संबंधित है। ये इंडेक्स रिलीज किया गया है international animal welfare charity organisation के द्वारा। देखो, विभिन्न देशों को परखा गया है कई सारे क्राइटेरियाज के आधार पर, जैसे किस देश में कैसी पॉलिसी है, एनिमल्स के वेलफेयर से संबंधित कैसे कानून हैं। जिस देश में एनिमल्स के वेलफेयर से संबंधित अच्छी पॉलिसीज हैं, अच्छी लेजिस्लेशंस हैं, उस देश को अच्छी रैंकिंग दी गई है इस एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स में। विभिन्न देशों को अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा गया है, जैसे ए कैटेगरी, ए कैटेगरी में वो देश शामिल हैं जिनको हाईएस्ट स्कोर प्राप्त है एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स में, मतलब उन देशों में एनिमल्स की जो प्रोटेक्शन होती है बड़े स्केल पे होती है। उसके बाद B category, C category, D category, इस प्रकार से ए से लेके जी तक कैटेगरीज बनाई गई हैं इस इंडेक्स में। स्वीडन, यूके, ऑस्ट्रिया, इन देशों को हाईएस्ट स्कोर प्राप्त हुआ है इस इंडेक्स में, मतलब इन देशों में पॉलिसीज और लेजिस्लेशंस काफी अच्छे हैं एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए। इंडिया ने सी रैंकिंग हासिल की है इस इंडेक्स में, सी कैटेगरी में इंडिया आया है। इंडिया के साथ सी कैटेगरी में दूसरे जो देश हैं वो इस प्रकार से हैं न्यूजीलैंड, मैक्सिको, फ्रांस और स्पेन। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया एनिमल प्रोटेक्शन इंडेक्स से संबंधित। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल पाई डे से संबंधित है। 14 मार्च का जो दिन है वो देखो कांस्टेंट पाई के प्रति अफेक्शन को शो करने के लिए पाई डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। क्योंकि देखो अगर आप 14 मार्च को इस प्रकार से लिखते हो three by fourteen, three point one four, तो ये जो वैल्यू हो जाती है टू डेसिमल तक ये पाई की वैल्यू है। ये वैसे पाई की टोटल वैल्यू है, लेकिन दो डेसिमल तक पाई की जो वैल्यू होती है वो 3.14 होती है। आइडिया ये यूएसए में ओरिजिनेट हुआ था। वैसे ये कोइंसिडेंस है कि 14 मार्च को अल्बर्ट आइंस्टीन का बर्थडे भी होता है। वैसे देखो जीएस के पेपर में यूपीएससी ये तो नहीं पूछेगी कि पाई का फार्मूला क्या होता है, फिर भी आप देख लीजिए पाई का जो फार्मूला होता है वो है circumference of a circle divided by diameter. एक सर्कल की सर्कमफ्रेंस का क्या फार्मूला होता है? Two pi r divided by diameter. Diameter क्या होता है? ये पूरा डायमीटर है, तो डायमीटर को आप टू आर लिख सकते हो। Radius plus radius is equal to diameter. तो two pi r divided by two r, two r से टू are चला जाएगा, रह जाएगा पाई। एरिया के संदर्भ में देखें तो पाई का फार्मूला ये होता है, area of a circle, area of a circle कितना होता है? Pi r square divided by radius का स्क्वायर। रेडियस का स्क्वायर कितना होगा? आर स्क्वायर. आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, बच जाएगा पाई। तो ये पाई के फॉर्मूलाज हैं। चलते हैं आगे। आर्टिकल एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने मास्क जैसे two ply mask, three ply mask या फिर एन नाइन्टी फाइव मास्क, इसके अलावा हैंड सैनिटाइजर्स, इन सबको एसेंशियल कमोडिटीज नोटिफाई कर दिया है 30 जून 2020 तक। कौन से एक्ट के अंतर्गत? एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955। देखो जब किसी कमोडिटी को एसेंशियल कमोडिटी नोटिफाई किया जाता है इस एक्ट के अंतर्गत पब्लिक इंटरेस्ट में, तो मतलब उस कमोडिटी की production, supply, distribution, trade, commerce, इन सबको कंट्रोल किया जा सकता है सरकार के द्वारा। एक्ट को रेगुलेट और एडमिनिस्टर किया जाता है ministry of consumer affair, food and public distribution के द्वारा। इस एक्ट के अंतर्गत अंतर्गत देखो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ये इंश्योर कर सकती हैं कि जो कमोडिटीज इस एक्ट के अंतर्गत आती हैं मैन्युफैक्चरर्स के द्वारा पूरी कैपेसिटी से उन चीज़ों को प्रोड्यूस किया जाए। For example mask and hand sanitizers, क्योंकि देखो अगर मैन्युफैक्चरर्स पूरी कैपेसिटी के साथ इन कमोडिटीज़ को प्रोड्यूस करेंगे तो ये जनता तक ज़्यादा अवेलेबल होंगे, जनता आसानी से इनको एक्सेस कर सकेगी। अगर मैन्युफैक्चरर्स पूरी कैपेसिटी के साथ इन्हें प्रोड्यूस नहीं करेंगे तो मार्केट में इनकी कमी हो जाएगी। तो अब सैनिटाइजर्स और मास्क को इस एक्ट के अंतर्गत डाल दिया गया है, मतलब ये एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट्स को एम्पावर करता है कि दोनों गवर्नमेंट्स मास्क और सैनिटाइजर्स की प्रोडक्शन, क्वालिटी, डिस्ट्रीब्यूशन को रेगुलेट कर सकते हैं। देखो, कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री ने इसके साथ साथ prevention of black marketing and maintenance of supplies of essential commodities act 1980 को इन्वोक किया है। इसकी सहायता से एक्शन लिया जा सकता है उन पर्सन्स के द्वारा, उन पर्सन्स के अगेंस्ट जो देखो इन प्रोडक्ट्स की ब्लैक मार्केटिंग कर रहे हैं या फिर जमा करके रख रहे हैं। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के बारे में। Next article coalition for disaster resilient infrastructure से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? यूके यानी यूनाइटेड किंगडम इस कोलिशन को को चेयर करेगा। देखो, ये जो कोलिशन है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया था 2019 में, जब यूएस के न्यूयॉर्क शहर में United Nations climate change summit organise हो रहा था, तो उस मौके पर इंडिया के द्वारा ये coalition for disaster resilient infrastructure launch किया गया था। मकसद क्या था इस कोलिशन को लॉन्च करने का? ये देखो एक प्रकार से प्लेटफॉर्म है। इस प्लेटफॉर्म पे आकर विभिन्न कंट्रीज अपनी अपनी एक्सपर्टीज, अपनी अपनी नॉलेज शेयर करेंगे कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर को रिजिलियंट बनाया जा सकता है, चाहे वो नया इंफ्रास्ट्रक्चर हो या फिर पुराना इंफ्रास्ट्रक्चर हो। रिजिलियंट का क्या मतलब है? रिजिलियंट का मतलब देखो ये है कि कल को कोई डिजास्टर आ जाती है तो इंफ्रास्ट्रक्चर को कम से कम नुकसान पहुंचे और लोग जो हैं डिजास्टर को आसानी से झेल जाएं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जापान में आपने घर देखे होंगे, शेप या फिर मटेरियल इस प्रकार का इस्तेमाल होता है कि भूकंप अगर आता है तो घरों को कम से कम नुकसान पहुंचे। इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे काफी ज्यादा रिजिलियंट है क्योंकि भूकंप काफी ज्यादा आते हैं जापान में। ये वर्ड आपने काफी बार सुना होगा, जब केरला में फ्लड्स आई थी, बार बार राइटर्स ने ये कहा था कि लगातार दूसरे साल केरला में फ्लड्स आई हैं, इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो रिजिलियंट होना चाहिए, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए जो फ्लड्स को आसानी से झेल जाए, ज़्यादा नुकसान ना हो। तो ये मकसद था इस कोलिशन को लॉन्च करने का कि विभिन्न देश आपस में अपनी एक्सपर्टीज, अपने नॉलेज शेयर करें कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर को रिजिलियंट बनाया जा सकता है। कितने मेंबर हैं? मार्च 2020 तक देखो इस कोलिशन में अभी तक 15 मेंबर कंट्रीज हैं। Afghanistan, Australia, Bhutan, Fiji, Germany, Italy, India, Japan, Mauritius, Maldives, Mongolia, Nepal, Sri Lanka, UK, US. Secretariat कहाँ पे है इस कोलिशन का?
देखो, न्यू दिल्ली में जो एनडीएमए है यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, ये अभी फिलहाल इस कोलिशन के लिए इंटरिम सेक्रेटरीट का काम कर रहा है। मतलब अभी कोई पूरी तरह से सेक्रेटरीट इस्टाब्लिश हुआ नहीं है इस कोलिशन का, लेकिन एनडीएमए जो न्यू दिल्ली में है ये इंटरिम सेक्रेटरीट का काम कर रहा है इस कोलिशन के लिए। चलते हैं आगे। Next article tribal lockdown rituals से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? देखो, कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते पूरे देश में अभी फिलहाल लॉकडाउन है, लेकिन बहुत सारी ट्राइब्स ऐसी हैं। हम फिलहाल इस आर्टिकल में बात करेंगे अरुणाचल प्रदेश की ट्राइब्स के बारे में, जिनके लिए लॉकडाउन कोई नई चीज़ नहीं है। ये ट्राइब्स समय-समय पर लॉकडाउन लगाती रहती हैं लोकल एरियाज में। जैसे इस आर्टिकल में हम बात करेंगे तीन ट्राइब्स की। सबसे पहले बात करेंगे गालोस ट्राइब की। गालोस देखो अरुणाचल प्रदेश की 26 मेजर ट्राइब्स में से एक है। वेस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट में इनकी संख्या ज़्यादा है। इनके द्वारा एक रिचुअल परफॉर्म किया जाता है जिसका नाम है अर रिनाम। अर रिनाम का मतलब लॉकडाउन ही है। गालोज ट्राइब के द्वारा मोपिन फेस्टिवल को ऑब्जर्व किया जाता है। मतलब गालोज ट्राइब का मोपिन जो फेस्टिवल है ये मेन फेस्टिवल है। ये सेलिब्रेट किया जाता है विलेजेस की प्रोस्पर्टी को सेलिब्रेट करने के लिए। गालोज के द्वारा जो डांस परफॉर्म किया जाता है वो है पोपी डांस। खैर बात करते हैं लॉकडाउन के रिचुअल की जिसका नाम है अर रिनाम। अर रिनाम का मतलब है लॉकडाउन। ये अक्सर परफॉर्म किया जाता है गालो ट्राइब के द्वारा जब भी कोई महामारी फैल जाती है। गालो ट्राइब के जो लोग हैं आपस में सर्वसहमति से अपने इलाकों को पूरी तरह से बंद कर देते हैं और बाहर से कोई भी आउटसाइडर नहीं आ पाता इन इलाकों में जहां पर गालो कम्युनिटी के लोग रहते हैं और उन्होंने लॉकडाउन लगा दिया है। देखो जैसे मिथुन जो कि एक लाइव स्टॉक है, डोमेस्टिकेट किया जाता है गालो कम्युनिटी के द्वारा, इनको किसी महामारी ने प्रभावित किया। वाटर बॉर्न कोई डिजीज है जो फैल रहा है एक मिथुन से दूसरे मिथुन में, तो पूरे एरिया को लॉकडाउन कर दिया गया गालो कम्युनिटी के द्वारा। तो इस प्रकार से अक्सर इनके द्वारा लॉकडाउन लगाया जाता है जब भी कोई महामारी या फिर दूसरी विपत्ति आती है। बट खास बात यह है ह्यूमन बींग्स की सेफ्टी, सेफ्टी के लिए इनके द्वारा गालो कम्युनिटी के द्वारा लॉकडाउन पहली बार लगाया गया है पिछले 30 से 40 सालों में, यानी 30-40 साल हो गए ह्यूमन बींग्स की सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए गालो कम्युनिटी के द्वारा लॉकडाउन नहीं लगाया गया था।
तीस चालीस साल के बाद ह्यूमन बींग्स की सेफ्टी के लिए ये लॉकडाउन इनके द्वारा लगाया गया है। लॉकडाउन से पहले रिचुअल परफॉर्म किया जाता है और जैसे ही रिचुअल खत्म होता है, कम्युनिटी लीडर्स क्या करते हैं, जिले के पांच जो मेजर एंट्री पॉइंट्स हैं उनको सील कर दिया जाता है ताकि बाहर से कोई भी आउटसाइडर ना आ सके। तो ये हमने बात की गालो ट्राइब की। अब बात करते हैं एडी ट्राइब की। जो एडी कम्युनिटी है उनके द्वारा भी इसी प्रकार का रिचुअल परफॉर्म किया जाता है जिसका नाम है मोटर या फिर पाटर सिस्टम। जैसे हमने बात की गालो कम्युनिटी लॉकडाउन के लिए वर्ड इस्तेमाल करते हैं अर रिनाम, ये काइंड ऑफ रिचुअल है इनका। उसी प्रकार से एडी कम्युनिटी के लोग लॉकडाउन के लिए वर्ड इस्तेमाल करते हैं मोटर या फिर पैटर। ये कस्टमरी सेल्फ रिस्ट्रिक्शन है। बैरिकेड्स लगा दिए जाते हैं, आदि कम्युनिटी के लोग आउटसाइडर को नहीं आने देते और किसी भी पर्सन को अलाउ नहीं किया जाता कि वो अपने गांव को छोड़ के बाहर जाए। बात करें एदी ट्राइब की, ये देखो चाइ-, साउथ चाइना से आई थी सोलहवीं सेंचुरी में इंडिया में, मतलब ऐसा विश्वास किया जाता है। और इनके द्वारा तिब्बतो बर्मन लैंग्वेज बोली जाती है और ये अरुणाचल प्रदेश के नॉर्दर्न पार्ट्स में रहती हैं। मतलब इस टाइप के जो लोग हैं अरुणाचल प्रदेश के नॉर्दर्न पार्ट में रहते हैं, जैसे ईस्ट सियांग जिला या फिर लोअर दिबांग जिला। देखो ये माहिर होते हैं शुगर केन या फिर बैम्बू संबंधित आइटम्स को बनाने में। इनके दो मेन फेस्टिवल्स हैं, एक तो सोलंग, ये हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है और इस फेस्टिवल में एनिमल्स की बलि दी जाती है, रिचुअल्स परफॉर्म किए जाते हैं। और दूसरा जो इनका मेन फेस्टिवल है वो है, वो है अरान। अरान एक हंटिंग फेस्टिवल है जिसमें मेल मेंबर्स जो हैं फैमिली के वो बाहर जाते हैं और शिकार करके वापस आते हैं। तो Solung festival and Aran festival. इसके बाद नईसी ट्राइब के बारे में भी जान लीजिए। ये अरुणाचल प्रदेश के दो डिस्ट्रिक्ट्स में डोमिनेंट है, पेपम पेयर और दूसरा ईस्ट कामिंग। इनके द्वारा भी इसी प्रकार का रिचुअल परफॉर्म किया जाता है जिसका नाम है अरू। यहाँ पे देखो ये काइंड ऑफ सेल्फ क्वारंटीन है, अपने आप को आइसोलेट कर लेते हैं नईसी ट्राइब के लोग इस रिचुअल को परफॉर्म करके जिसका नाम है अरुए। गालो कम्युनिटी के द्वारा लॉकडाउन के लिए जो वर्ड इस्तेमाल किया जाता है वो है अर्रिनाम, और एदी ट्राइब के द्वारा मोटर पैटर सिस्टम, और इनके द्वारा लास्ट जो ट्राइब है नईसी, इनके द्वारा अरुए। नईसी ट्राइब को देखो बांगनी के नाम से भी जाना जाता है। ये ईस्टर्न भूटान में रहते हैं और अरुणाचल प्रदेश में रहते हैं। शेड्यूल्ड ट्राइब है, अरुणाचल प्रदेश की सबसे बड़ी ट्राइब है। इनके द्वारा भी तिब्बतो बर्मन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जाता है कम्युनिकेशन के लिए।
स्लैश एंड बर्न प्रैक्टिस को अपनाया जाता है। एक जगह पे पेड़ों को जला के खेती की, पेड़ पौधों को जला के खेती की, उसके बाद उस जगह को छोड़ दिया गया, फिर दूसरी जगहों पर जाकर फिर से वेजिटेशन को जलाया गया, पेड़ पौधों को जलाया गया और खेती की वहाँ पे। तो इस प्रोसेस को कहा कहा जाता है स्लैश एंड बर्न। और इसके अलावा हंटिंग एंड फिशिंग भी की जाती है। इनका पैट्रिनियल सिस्टम इनके द्वारा फॉलो किया जाता है। पैट्रिनियल सिस्टम के बारे में आपको पता ही है, जैसे हमारे समाज में क्या होता है कि लड़की शादी करने के बाद अपने हस्बैंड के घर जाती है और बच्चों का जो नाम है वो हस्बैंड के सरनेम से आता है। लास्ट में बच्चों के नाम के आगे जो सरनेम लगता है वो फादर का सरनेम लगता है, मदर का सरनेम नहीं लगता है। और जबकि मैट्रिलिनियल सोसाइटी में बच्चे के नाम के आगे जो सरनेम लगता है वो मदर का सरनेम लगता है। तो काफ़ी बार यूपीएससी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ लेती है, क्या जो ये ट्राइब है इनके द्वारा मैट्रिलिनियल सिस्टम को फॉलो किया जाता है, इसका आंसर गलत हो जाएगा। इनके द्वारा नेचर से जुड़ी स्पिरिट्स में विश्वास किया जाता है। सिंपल भाषा में कहें तो नेचर को वर्शिप किया जाता है नीशी ट्राइब के लोगों के द्वारा। नेक्स्ट आर्टिकल गूगल की सब्सिडरी वेरिली के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? हाल ही में इस वेरिली कंपनी ने कोविड 19 की स्क्रीनिंग के लिए और टेस्टिंग के लिए पायलट बेसिस पे एक वेबसाइट को लॉन्च किया। अभी पूरे वर्ल्ड में ये वेबसाइट अवेलेबल नहीं है। यूएसए के स्पेसिफिक एरिया में लोगों के लिए ये वेबसाइट अवेलेबल हुई है, जिसकी सहायता से कोविड 19 की स्क्रीनिंग और टेस्टिंग की जा सकती है। हम बात करें वेरिली के बारे में, ये कंपनी लॉन्च की गई थी 2015 में और ये गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फ़ाबेट की सब्सिडरी है। समझ गए? गूगल, यूट्यूब, जीमेल, इन सब की जो पेरेंट कंपनी है वो है अल्फ़ाबेट, और अल्फ़ाबेट कंपनी की सब्सिडरी है ये वेरिली कंपनी, जिसने पायलट बेसिस पे कोविड 19 की स्क्रीनिंग करने के लिए वेबसाइट को लॉन्च किया है। एम क्या है? एम देखो इस वेरिली कंपनी का ये है, वर्ल्ड के हेल्थ डेटा को इस्तेमाल किया जाए ताकि लोग ज़्यादा स्वस्थ रहें और लोगों की जो एज है वो लंबी हो। इस कंपनी के द्वारा ऐसे टूल्स और डिवाइसेस को डेवलप किया जाता है जिनकी सहायता से हेल्थ डेटा को इस्तेमाल किया जा सके, हेल्थ डेटा को एक्टिवेट किया जा सके, ताकि डिजीज़ को मैनेज करने में समय रहते इंटरवेंशन की जा सके। समझ गए? मतलब इस कंपनी का एम ये है, हेल्थ डेटा का इस्तेमाल करके ऐसे टूल्स डेवलप किए जाएं जिनकी सहायता से डिजीज़ को मैनेज किया जा सके और डिजीज़ को मैनेज करने में नई नई इंटरवेंशंस की जा सके।
इनका एक प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट बेसलाइन, जिसको वेरिली कंपनी ने 2017 में लॉन्च किया था। इस प्रोजेक्ट का एम ये है रिसर्च और केयर के बीच गैप को कम करना। सिंपल भाषा में बात करें, आज के समय में ऐसी रिसर्च को प्रमोट करना जिससे और अच्छे से केयर हो सके ह्यूमन बींग्स की, ये मकसद है इस प्रोजेक्ट का। समझ गए? मतलब उस उस टाइप के रिसर्च को प्रमोट करना जिससे और बेहतर केयर हो ह्यूमन बींग्स की। चलते हैं आगे। कोविड नाइन्टीन एंड फोर्स मेजर के बारे में है। बेसिक्स की बात पहले करते हैं। देखो, रेलवेज के थ्रू, शिपिंग के थ्रू कंपनीज, फर्म्स एक स्थान से दूसरे स्थान पर सामान भेजती हैं। मान लीजिए कोई कंपनी है एबीसी, एबीसी ने रेलवेज के थ्रू एक्स पॉइंट से वाई पॉइंट पर सामान भेजा, रेल पहुंच गई वाई पॉइंट पे। तो देखो, रेल से सामान उतरेगा, एक निश्चित समय के अंदर अंदर एबीसी कंपनी को वो सामान यहां से स्टेशन से उठाना होता है जहां पे अनलोड हुआ है रेलवे स्टेशन पर। अगर मान लीजिए निश्चित समय दो दिन है, दो दिन के बाद एबीसी कंपनी जो भी सामान आया है रेल के थ्रू वो नहीं उठाती है तो फाइन लगना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि रेलवेज की जगह यूज हो रही है। तो इन सब चीज़ों को कहा जाता है डिमर्गेज, वेरफेज, स्टैकिंग। मतलब ये सेम सी चीज़ें हैं, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। Detention and ground usage charges, essence यही है कि सामान अगर आप एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजते हो, आपका सामान पहुंच गया है तो आपको जल्दी से वो आपका सामान उठाना होगा, अदरवाइज आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने होंगे, आपको फाइन देना होगा, आपको पेनल्टी देनी होगी। ये रूल होता है। लेकिन अब रेलवेज ने कहा है कि 22 मार्च से लेके 14 अप्रैल के बीच का जो ये वक्त है ये फोर्स मेजर है। फोर्स मेजर का मतलब ये होता है वो सर्कमस्टांसेस जिन पर ह्यूमन का बस नहीं चलता, ह्यूमन बींग्स का कोई कंट्रोल नहीं है, जिन सर्कमस्टांसेस पर उनको कहा जाता है फोर्स मेजर। जैसे देखो कोई भूकंप आ गया या फिर सुनामी आ गई, ये ऐसी परिस्थितियां हैं जिन पर ह्यूमन बींग्स का बस नहीं चलता है। और जब किसी पीरियड को फोर्स मेजर डिक्लेयर किया जाता है और उस दौरान कोई कंपनी अपना सामान नहीं उठा पाती है, क्योंकि आपको पता है ट्रक वगैरह सब बंद है, सिर्फ एसेंशियल आइटम्स की सप्लाई हो पा रही है, तो कोई कंपनी अपना सामान कैसे उठा पाएगी? तो रेलवेज ने कहा है कि इस पीरियड को फोर्स मेजर माना जाएगा, मतलब ये जो परिस्थितियां हैं वो ह्यूमन बींग्स के कंट्रोल में नहीं है, इसलिए जो कंपनीज रेलवे स्टेशन से अपना सामान नहीं उठा पा रही हैं हम उन पर फाइन नहीं लगाएंगे, हम उन पर ये सारे चार्जेस नहीं लगाएंगे, क्योंकि इस पीरियड को डिक्लेयर कर दिया गया है फोर्स मेजर। 22 मार्च से लेकर 14 अप्रैल के बीच लॉकडाउन है, ये जो समय है ये ह्यूमन बींग्स के कंट्रोल में नहीं है। समझ गए? अगर कोई पूछे फोर्स मेजर का क्या मतलब है, ऐसी परिस्थितियां जिन पर ह्यूमन बींग्स का कोई कंट्रोल नहीं है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल ऑपरेशन नमस्ते के बारे में है। क्या कंटेस्ट है?
कोविड 19 से निपटने के लिए इंडियन आर्मी का ये ऑपरेशन है, ऑपरेशन नमस्ते। इस ऑपरेशन में ऐसा देखो ऐसी डिटेल्स नहीं है जिनके बारे में यूपीएससी क्वेश्चन पूछे। इस प्रकार की डिटेल्स हैं जैसे आर्मी ने अपने जवानों को बोला है जो छुट्टी पर हैं कि आप सेल्फ आइसोलेशन में रहिए, घर पर रहिए, अपने आप को हेल्दी रखिए क्योंकि आने वाले समय में आपकी आवश्यकता पड़ सकती है। आर्मी ने काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स इस्टाब्लिश किए हैं, क्वारंटीन फैसिलिटीज़ इस्टाब्लिश की हैं अलग अलग जगहों पर, जैसे मानेसर, जैसलमेर, जोधपुर, चेन्नई, हिंडान, मुंबई, और इस प्रकार की और भी फैसिलिटीज़ इस्टाब्लिश की जाएंगी आने वाले बहत्तर घंटों में अगर आवश्यकता पड़ती है इन जगहों पर। तो इन पर कोई क्वेश्चन नहीं बनता है कि हाँ आप बताइए कि आर्मी ने कोविड नाइन्टीन की महामारी के दौरान कहाँ पे हॉस्पिटल्स इस्टाब्लिश किए थे। नहीं, ये बिल्कुल मतलब ऐसा फैक्ट नहीं है इंपॉर्टेंट जिस पर कोई क्वेश्चन बने। क्वेश्चन बनता है तो यही बनता है कि ऑपरेशन नमस्ते किसके द्वारा चलाया गया था, तो इसका आंसर होगा इंडियन आर्मी के द्वारा कोविड नाइन्टीन की महामारी से निपटने के लिए। नेक्स्ट आर्टिकल एनसीडीसी यानी national centre for disease control से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? हमारे जो union minister of health and family welfare हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, वो एनसीडीसी के कंट्रोल रूम में गए और टेस्टिंग लेबोरेटरीज में भी गए। तो पीआईबी में आर्टिकल छपा है एनसीडीसी के बारे में। ये देखो इंस्टीट्यूट है जो कि directorate general of health services और ministry of health and family welfare के अंतर्गत आता है। हमारे देश में डिजीज़ की सर्विलेंस के लिए नोडल एजेंसी है national centre for disease control. इसके अलावा कम्युनिकेबल डिजीज़ को प्रिवेंट करना, कंट्रोल करना, ये सब भी काम देखा जाता है एनसीडीसी के द्वारा। पहले इस इंस्टीट्यूट को national institute of communicable disease के नाम से जाना जाता था, लेकिन दो हज़ार नौ में इस national institute of communicable disease को ट्रांसफॉर्म कर दिया गया और बन गया national centre for disease control यानी एनसीडीसी। जैसा हमने डिस्कस किया, अगर देखो किसी डिजीज़ का आउटब्रेक हो जाता है तो इन्वेस्टिगेशन कैरी आउट की जाती है एनसीडीसी के द्वारा। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। अभी काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आती है ये बॉडी नोवल कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड केसेस की सर्विलेंस के मद्देनज़र। चलते हैं आगे। Next article national forensic sciences university bill 2020 से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? होम मिनिस्टर ने लोकसभा में एक बिल इंट्रोड्यूस किया जिसका नाम है national forensic science university bill 2020। इस बिल को इंट्रोड्यूस करने का एम ये है हमारे देश में नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी को इस्टाब्लिश किया जाए as a institution of national importance.
देखो, अभी गुजरात के गांधीनगर में जो गुजरात फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी है, इसी को अपग्रेड करके नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी बना दिया जाएगा अगर ये बिल पास हो जाता है। समझ गए? मतलब अलग से यूनिवर्सिटी नहीं इस्टाब्लिश की जाएगी। गुजरात फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी को नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी में तब्दील कर दिया जाएगा। काम क्या होगा इस नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी का? काम देखो ये होगा, हमारे देश में क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को स्ट्रोंग बनाना, मतलब क्राइम की इन्वेस्टिगेशन में सहयोग करना। क्राइम की इन्वेस्टिगेशन में देखो फोरेंसिक साइंस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, लेकिन हमारे देश में अभी फोरेंसिक साइंस इतने ज़्यादा एडवांस नहीं है। तभी तो आपने देखा होगा जो पुलिस पर्सनल हैं या फिर सिक्योरिटी एजेंसीज के लोग हैं, वो एक्यूज्ड को मारने पीटने में ज़्यादा विश्वास रखते हैं, लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज़ में फोरेंसिक साइंस काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड है, इसलिए एक्यूज्ड को मारे पीटे बिना फोरेंसिक साइंस की सहायता से सिक्योरिटी एजेंसीज ये पता लगाने की कोशिश करती हैं कि जिसको हमने पकड़ा है या फिर जिस पर शक है वास्तव में उसने क्राइम किया है या फिर नहीं किया है। जबकि हमारे देश में कोशिश ये होती है पुलिस की कि शक जिस पर है उसको मारा पीटा जाए और अपराध कबूल करने पे मजबूर किया जाए। तो ये जो यूनिवर्सिटी है ये फोरेंसिक साइंस या फिर साथ लगते जो एरियाज हैं जैसे बिहेवियरल साइंस, लॉ, क्रिमिनोलॉजी, इन सब एरियाज में रिसर्च और स्टडी को प्रमोट करेगी ये नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी। चलते हैं आगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल MACS चालीस अट्ठाईस वीट वैरायटी से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? पुणे में देखो एक इंस्टीट्यूट है ARI, पूरा नाम है अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट। ये department of science and technology के अंतर्गत आता है। इस इंस्टीट्यूट ने वीट की एक नई वैरायटी को डेवलप किया है जिसका नाम है MACS चालीस अट्ठाईस वीट वैरायटी। ये देखो बायोफोर्टिफाइड डूरम है। बायोफोर्टिफाइड का मतलब ये होता है जब जेनेटिक इंजीनियरिंग की सहायता से किसी क्रॉप की न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंक्रीज किया जाता है, इसे कहा जाता है बायोफोर्टिफिकेशन। डूरम का मतलब होता है वो वीट जो हार्ड होता है और जिसे एरिड रीजन्स में यानी सूखे रीजन्स में उगाया जाता है। हम देखो और इंफॉर्मेशन डिस्कस करें इस MACS चालीस अट्ठाईस वीट वैरायटी के बारे में। इसमें प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा है, न्यूट्रिशनल क्वालिटी भी ज़्यादा है, जिंक, आयरन इनकी जो मात्रा है वो भी ज़्यादा है। तो काफ़ी मायनों में ये नई वीट की जो वैरायटी डेवलप की गई है ये अच्छी है।
ये देखो सेमी ड्वार्फ वैरायटी है। आजकल देखो 95% इवन इससे भी ज़्यादा जो वीट प्रोड्यूस होता है वो सेमी ड्वार्फ वैरायटी का ही होता है। सेमी ड्वार्फ वैरायटी को डेवलप किया गया था 1940s में, 50s में। सेमी ड्वार्फ मतलब वीट का जो पौधा है हाइट में ज़्यादा बढ़ता नहीं है। इसके काफ़ी सारे एडवांटेजेस हैं। पहले क्या होता था, 1940 से पहले जब तक इस वैरायटी को नहीं डेवलप किया गया था, वीट के पौधे की हाइट बड़ी होती थी, हवा से पौधा काफ़ी बार नीचे गिर जाता था, नुकसान होता था पैदावार को। और काफ़ी बार देखो जब पौधा बड़ा होता था तो ऊपर के हिस्से में वीट जब प्रोड्यूस होता था तो वो नीचे लटकने लगता था, इससे भी नुकसान होता था। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए 1940s में, 50s में वीट की सेमी ड्वार्फ वैरायटी को डेवलप किया गया और तब से लेके अभी तक ज़्यादातर जो वीट प्रोड्यूस होता है वो सेमी ड्वार्फ वैरायटी का ही होता है, यानी पौधे की जो हाइट होती है वो ज़्यादा नहीं होती, मतलब बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं होती, बहुत ज़्यादा छोटी होगी तो ड्वार्फ पौधा आप उसे कहोगे, बीच के साइज की होती है, इसे आप कहते हो सेमी ड्वार्फ वैरायटी। ये जो वीट की नई वैरायटी डेवलप की गई है ये देखो मैच्योर होती है 102 दिनों में, और जैसा हमने डिस्कस किया काफ़ी ज़्यादा एडवांटेजेस हैं अगर वीट की इस वैरायटी का इस्तेमाल किया जाता है। ये नीचे काफ़ी सारे डिजीज़ हैं वीट के, ये नहीं होंगे अगर वीट की इस वैरायटी का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब समझ गए, ये सारे जो डिजीज़ आमतौर पर वीट को परेशान करते हैं, फसल को बर्बाद करते हैं, इनके खिलाफ रेसिस्टेंट होगी वीट की ये नई वैरायटी MACS 4028, इसलिए पैदावार बढ़ेगी। 19.3 क्विंटल पर हेक्टेयर तक की पैदावार हो सकती है अगर वीट की इस वैरायटी का इस्तेमाल किया जाता है। इवन देखो कृषि विज्ञान केंद्र प्रोग्राम के द्वारा भी इंक्लूड किया गया है वीट की इस वैरायटी को यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रन फंड के अंतर्गत मालन्यूट्रिशन को कम करने के लिए। अब थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देखो हम वीट के बारे में भी जान ही लेते हैं। ये हमारे देश में राइस के बाद second most important cereal crop है, मेन फूड क्रॉप है नॉर्थ इंडिया में और नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में। रबी क्रॉप है। सर्दियों में वीट के बीज बोए जाते हैं और अब कटाई के बाद वीट की फसल को मार्केट में आना था 1 अप्रैल से, लेकिन कहा यह जा रहा है कि लॉकडाउन है अभी तो 15 अप्रैल तक, तो 15-20 अप्रैल के बाद किसान अपनी वीट की फसल को मार्केट में ला सकेंगे बेचने के लिए, सरकार उनको प्रोक्योर कर सकेगी।
कूल ग्रोइंग सीजन की आवश्यकता होती है, जैसा हमने डिस्कस किया, ठंड में उगाया जाता है वीट को और पकने के लिए काफ़ी ब्राइट सनशाइन की आवश्यकता होती है। रेन कितनी चाहिए? रेन चाहिए एनुअली 50 से 75 सेंटीमीटर। हमारे देश में देखो दो इंपॉर्टेंट वीट ग्रोइंग रीजन हैं, एक तो गंगा सतलुज प्लेन्स नॉर्थ वेस्ट में और दूसरा डेक्कन में ब्लैक सोइल रीजन। डेक्कन में देखो ज़्यादातर वीट को प्रोड्यूस किया जाता है महाराष्ट्र में, और ये जो पहला वीट ग्रोइंग जोन है गंगा सतलुज प्लेन्स, इसमें पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न यूपी ये सब रीजन आ जाते हैं। मेजर वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट्स की बात करें, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, यहाँ पे हमारे देश में सबसे ज़्यादा वीट प्रोड्यूस होता है। क्वेश्चन देखो यूपीएससी इस प्रकार से पूछ सकती है, एम ए सी एस चालीस अट्ठाईस ये वैरायटी हाल ही में डेवलप की गई थी, कौन से क्रॉप की है? तो सिंपल आंसर होगा वीट। चलते हैं आगे। अब आगे छोटे-छोटे दो आर्टिकल्स हैं। वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट 2020 इंपॉर्टेंट ये है, ये रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है? ये रिपोर्ट देखो एनुअली प्रोड्यूस की जाती है UNESCO world water assessment programme के द्वारा एंड रिलीज की जाती है यूएन वाटर के द्वारा। इस बार का टाइटल था वाटर एंड क्लाइमेट चेंज। इसके बाद है centre for internet of ethical things. देखो कर्नाटक गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि बेंगलुरु में एक centre for internet of ethical things establish किया जाएगा। किसके साथ मिलकर? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के साथ मिलकर। इस सेंटर में होगा क्या? Artificial intelligence, internet of things और एथिक्स से जुड़े जो एस्पेक्ट्स हैं उनको एक ही प्लेटफॉर्म पे लाया जाएगा। तो अगर यूपीएससी पूछे ये सेंटर हमारे देश में कहां पर इस्टाब्लिश किया जा रहा है, आंसर होगा Bengaluru. Important article schedule H one के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो हाल ही में आईसीएमआर ने ये रिकमेंड किया था कि अगर पेशेंट कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्टेड है और कंडीशन सीरियस है तो उस पेशेंट को हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन ड्रग दी जा सकती है। वैसे ये एंटी मलेरियल ड्रग है। इस रिकमेंडेशन के बाद सरकार ने इस ड्रग को शेड्यूल एच वन में भी डाल दिया है ताकि हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन के मिसयूज को रोका जा सके। शेड्यूल एच वन क्या है, बिल्कुल बेसिक से बात करते हैं। देखो बहुत सारी एंटीबैक्टीरियल और एंटी ट्यूबरक्लोसिस ड्रग्स ऐसी हैं जिनका मिसयूज भी होता है। नशा करने के लिए कुछ लोगों के द्वारा इन ड्रग्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो इनके मिसयूज को रोकने के लिए सरकार उन ड्रग्स को शेड्यूल एच वन में डाल देती है। शेड्यूल एच वन में डालने से अब आप रिटेलर के पास जाओगे वो ड्रग्स खरीदने के लिए, तो सबसे पहले तो रिटेलर आपसे प्रिस्क्रिप्शन पूछेगा। आप पर्ची दिखाइए कि कौन से डॉक्टर ने ये रिकमेंड किया है कि आपको ये ड्रग लेनी चाहिए।
केमिस्ट को यानी रिटेलर को एक प्रॉपर रजिस्टर मेंटेन करना होगा कि ये प्रिस्क्रिप्शन आई थी इस डॉक्टर की और उस प्रिस्क्रिप्शन में इतनी क्वांटिटी लिखी हुई थी कि इतना जो टेबलेट्स हैं वो देनी है पेशेंट को। मतलब सारी डिटेल केमिस्ट को मेंटेन करनी पड़ती है एक अलग से रजिस्टर में उन ड्रग्स के लिए जो शेड्यूल एच वन में आती है। तो होता क्या है इससे? इससे देखो मिसयूज उन ड्रग्स का रुक जाता है, क्योंकि केमिस्ट के पास सारी डिटेल्स होती है, पेशेंट कौन था, डॉक्टर कौन था, कितनी क्वांटिटी में बेची गई, तो मिसयूज उन ड्रग्स का नहीं होता। तो अब शेड्यूल एच वन में डालने का आदेश दिया है सरकार ने हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन ड्रग को, तो इसका मिसयूज नहीं होगा। ये कौन से एक्ट के अंदर किया गया? देखो एक्ट का नाम है ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 और इसका सेक्शन 26 बी। चलते हैं आगे। Important article 90 years of salt movement से संबंधित है। 12 मार्च 1930 को गांधी ने दांडी मार्च स्टार्ट किया था। तो अब इस दिन को ऑलमोस्ट 90 साल पूरे हो चुके हैं। तो आपको पता है इतिहास में जब भी देखो 100 साल, 50 साल, 75 साल, 90 साल, इस प्रकार के साल किसी इवेंट को पूरे होते हैं तो वो इवेंट इंपॉर्टेंट हो जाती है और यूपीएससी के उस इवेंट के बारे में क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। वैसे तो आपने सॉल्ट मूवमेंट अभी तक पढ़ ली होगी हिस्ट्री में, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। देखो दांडी मार्च स्टार्ट करने से पहले गांधी जी के द्वारा ब्रिटिश अथॉरिटीज के सामने 11 डिमांड्स रखी गई थी। ये लिस्ट है 11 डिमांड्स की, जैसे शराब और दूसरे जो इंटॉक्सिकेंट्स हैं उन पर रोक लगा दी जाए, रूपी और स्टर्लिंग की जो रेशो है इसे चेंज किया जाए, लैंड रेवेन्यू ज़्यादा वसूला जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा इसे कम किया जाए, सोल टैक्स को एबोलिश किया जाए, यानी समुद्र से नमक कलेक्ट करने पर जो बैन है इसे हटा दिया जाए, मिलिट्री पर जो बहुत ज़्यादा खर्च किया जाता है ब्रिटिश अथॉरिटीज़ के द्वारा इसे रिड्यूस किया जाए, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर भी खर्चा कम किया जाए, फॉरेन क्लोथ्स यानी विदेशी कपड़ा जो इंपोर्ट किया जाता है इस पर कस्टम ड्यूटी लगाई जाए, पोस्टल रिजर्वेशन बिल को एक्सेप्ट किया जाए, सीआईडी डिपार्टमेंट को एबोलिश कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए, सारे जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उन्हें रिहा किया जाए और सिटीजन्स को भी गन लाइसेंस इशू किया जाए ताकि उनके पास भी गन हो सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए। इन 11 डिमांड्स के ऊपर ब्रिटिश अथॉरिटीज़ का कोई जवाब नहीं आया तो 12 मार्च को गांधी जी ने दांडी मार्च स्टार्ट किया। दांडी देखो एक कोस्टल विलेज है। देखो जब ब्रिटिशर्स भारत में नहीं आए थे तो गांव के लोग समुद्र से नमक निकाला करते थे। ये यूजुअल प्रैक्टिस थी, मतलब ये सामान्य प्रैक्टिस थी। बट ब्रिटिशर्स ने समुद्र से नमक निकालने पर अपनी मोनोपोली इस्टेब्लिश कर ली एक एक्ट की सहायता से। अठारह सौ बयासी में आया था ये एक्ट, ब्रिटिश सोल्ट एक्ट, और इसी एक्ट का विरोध करना चाहते थे गांधी जी, क्योंकि ये जो मोनोपोली थी, ये जो बैन था नमक निकालने के ऊपर, ये शो करता था किस प्रकार से ब्रिटिशर्स जो हैं भारत के लोगों पर अत्याचार कर रहे हैं, इवन छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर। तो गांधी जी इस कानून का वायलेशन करके ब्रिटिशर्स के ऑपरेशन का विरोध करना चाहते थे। बेसिक डिटेल्स की हम बात करें, 12 मार्च को ये मार्च स्टार्ट हुआ और 6 अप्रैल 1930 तक चला। गांधी जी ने ये यात्रा स्टार्ट की थी अपने साबरमती आश्रम से। गांधी जी के साथ 78 और उनके साथी थे। टोटल ये जो यात्रा थी 240 माइल्स की थी। 240 माइल्स कवर करके गांधी जी और उनके साथी पहुंचे दांडी में, एक कोस्टल विलेज में, और वहां पर ब्रिटिशर्स के साल्ट ला का वायलेशन किया गया गांधी जी और उनके साथियों के द्वारा बीच से नमक इकट्ठा करके। अब काफ़ी बार देखो क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछ लिया जाता है, गांधी जी के अलावा जो प्रोमिनेंट लीडर्स थे उस समय उन्होंने कहाँ कहाँ पर, तमिलनाडु में सी राजगोपालचारी ने एक मार्च को लीड किया थिरुचिन्नापल्ली से लेके वेदारण्यम जो कि थंजौर कोस्ट पर है यहाँ तक। मालाबार में केलप्पन जो काफ़ी फेमस थे वाइकोम सत्याग्रह के लिए, जो कि एक टेम्पल एंट्री मूवमेंट थी, केलप्पम ने मालाबार में साल्ट मार्चेस को ऑर्गेनाइज किया। आंध्रा में सीबीराम्स ऑर्गेनाइज किए गए। सीबीराम्स मतलब कैंप्स, जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे थे सोल्ट सत्याग्रह में उनके लिए ये कैंप्स इस्टेब्लिश किए गए थे। उड़ीसा में गोपाल बंधु चौधरी ने बालासोर और कटक में सोल्ट मार्चेस ऑर्गेनाइज किए। बिहार में चौकीदारी टैक्स का विरोध किया गया। देखो ब्रिटिशर्स के द्वारा खास करके ईस्टर्न इलाकों में जो छोटे-छोटे गांव होते थे उनके लिए चौकीदार प्रोवाइड किया जाता था, लेकिन इसका जो पैसा वसूला जाता था वो गांव वालों से वसूल, वसूला जाता था। चौकीदार का काम होता था गांव को गार्ड करना और लोकल पुलिस को सप्लीमेंट करना, बट इन चौकीदारों से नफरत की जाती थी गांव के लोगों के द्वारा, क्योंकि ये जो चौकीदार थे चौकीदारी नहीं करते थे बल्कि ब्रिटिशर्स के लिए जासूसी किया करते थे और टैक्स देना होता था इनके लिए जनता को। तो इसी टैक्स का विरोध किया गया था ईस्टर्न इलाकों में, खास करके बिहार में। पेशावर में बादशाह खान, जिन्हें खान अब्दुल गफ्फार खान के नाम से जाना जाता है, इन्होंने खुद खुदई खिदमतकार को ऑर्गेनाइज किया। खुदाई खिदमतकार मतलब सर्वेंट्स ऑफ गॉड, इन्हें रेड शर्ट्स के नाम से भी जाना जाता था।
ये नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस था ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट। सोलापुर में सरोजनी नायडू ने कैंपेन को लीड किया। कर्नाटक, महाराष्ट्र और सेंट्रल प्रोविंसेस में फॉरेस्ट लॉज को डिफाई किया गया। मणिपुर और नागालैंड में रानी गाइडिनलियो ने तेरह साल की उम्र में ब्रिटिशर्स के विरुद्ध विद्रोह का बिगुल बजाया। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया दांडी मार्च या फिर सोल्ट सत्याग्रह के बारे में। ये एक रेयर पिक्चर है जिसमें गांधी जी बादशाह खान के साथ मिलकर खुदाई खिदमतगार्स की एक मीटिंग को संबोधित कर रहे हैं। चलते हैं आगे। Next article thousand springs initiative के बारे में है। स्प्रिंग देखो एक ऐसा पॉइंट होता है जहां पर अर्थ के नीचे एक्यूफायर से पानी जो है अर्थ के सरफेस पर आ जाता है। आप इस तस्वीर में देख सकते हो अर्थ के नीचे जो ग्राउंड वाटर होता है एक्यूफायर में, वहां से पानी अर्थ के सरफेस पर आ जाता है नेचुरली। इस पॉइंट को कहा जाता है स्प्रिंग। इसी से संबंधित इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है यूनियन ट्राइबल अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा। इनिशिएटिव का नाम है थाउजेंड स्प्रिंग इनिशिएटिव्स। इस इनिशिएटिव को लॉन्च करने का मकसद ये है, हमारे देश में वो एरियाज जहां पर देखो टेरेन काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हैं या फिर वो रिमोट एरियाज हैं, वहां पे जो लोग रहते हैं खास करके ट्राइबल लोग, उनको पीने के लिए पानी नहीं मिल पाता। अगर देखो स्प्रिंग्स का अच्छे से इस्तेमाल किया जाए तो रिमोट एरियाज में रहने वाले लोगों को पीने का पानी उपलब्ध हो सकता है। यही इंश्योर करना मकसद है इस थाउजेंड स्प्रिंग्स इनिशिएटिव का। इस इनिशिएटिव के अंतर्गत काफ़ी सारे प्रोविजंस किए जाएंगे, जैसे infrastructure for piped water supply for drinking, provision of water for irrigation, irrigation के लिए पानी का प्रोविजन करना, community led total sanitation initiatives, provision for water for backyard nutrition gardens, ये सारे प्रोविजंस किए जाएंगे इस इनिशिएटिव में। मकसद जैसा हमने डिस्कस किया, जो ये सदाबहार स्प्रिंग वाटर है इसका इस्तेमाल करना इन सभी प्रोविजंस के लिए जिनके बारे में अभी हमने डिस्कस किया। कैसे इस इनिशिएटिव को इंप्लीमेंट किया जाएगा? उड़ीसा के तीन जिले जो काफ़ी ज़्यादा रिमोट हैं, जो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट टेरेन वाले हैं, यहाँ पर बहुत कम लोग जाते हैं, इनएक्सेसिबल से ये जिले हैं, कालाहांडी, कंधमाल और गजपति। इन तीन जिलों में सत्तर यंग ट्राइबल यूथ को ट्रेन किया जाएगा एज ए हाइड्रोजियोलॉजिस्ट। तो ये सत्तर यंग ट्राइबल यूथ जो ट्रेनिंग प्राप्त करेंगे, ट्रेनिंग प्राप्त करने के बाद इनके पास साइंटिफिक नॉलेज होगी जिसे ये कंबाइन करेंगे अपने ट्रेडिशनल नॉलेज के साथ, और इसके बाद ये सत्तर यंग ट्राइबल यूथ सक्षम होंगे स्प्रिंग्स को आइडेंटिफाई करने में, स्प्रिंग्स की मैपिंग में। एक बार स्प्रिंग्स की आइडेंटिफिकेशन और मैपिंग हो गई तो ये सत्तर यंग ट्राइबल यूथ जो हैं वो रिजुविनेशन का काम करेंगे, मतलब स्प्रिंग को रिजुविनेट किया जाएगा, प्रोटेक्ट किया जाएगा।
इस प्रकार से ये जो इनिशिएटिव है वो काम करेगा। साथ साथ एक एटलस भी लॉन्च की गई है। एटलस एक प्रकार से ऑनलाइन पोर्टल है, वेबसाइट है, जिस पर सारी इंफॉर्मेशन होगी कि कौन सा स्प्रिंग जो है कहाँ पर है। सारा डेटा पब्लिक डोमेन में उपलब्ध होगा मैप की सहायता से। मान लीजिए ये मैप है तो मैप पर लोकेट किया जा सकेगा स्प्रिंग को, एक स्प्रिंग यहाँ पे है, एक यहाँ पे है। तो इस प्रकार से डेटा पब्लिक डोमेन में उपलब्ध होगा तो स्प्रिंग्स का यूटिलाइजेशन और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा। आर्टिकल में एक बात ये बोली जाती है, ये स्प्रिंग्स जो हैं ये ग्राउंड वाटर डिस्चार्ज के नेचुरल सोर्सेज हैं और पहाड़ी क्षेत्रों में अक्सर इन स्प्रिंग्स का इस्तेमाल होता है। बट हमारे देश में सेंट्रल और ईस्टर्न इंडिया जो है यहाँ पर 75% पॉपुलेशन जो है वो ट्राइबल है। इस एरिया में ये स्प्रिंग्स जो हैं लार्जली अनरिकॉग्नाइज्ड हैं और अंडर यूटिलाइज्ड हैं, मतलब इनको रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है और अच्छे से यूटिलाइज भी नहीं किया गया है। तो इनको अच्छे से यूटिलाइज करने के लिए ही ये इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है। चलते हैं आगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल 2020 CD3 के बारे में है। कुछ रिसर्चर्स के द्वारा 2020 CD3 को मिनी मून का नाम दिया जा रहा है। क्या कंटेस्ट है? देखो, एरिजोना में नासा के द्वारा फंडेड कैटालिना स्काई सर्वे के एस्ट्रोनॉमर्स ने एक मिनी मून को डिस्कवर किया है। ये मिनी मून एक प्रकार से एस्ट्रॉयड है जो कि एस्ट्रोनॉमर्स के द्वारा डिस्कवर किया गया है। ये एस्ट्रॉयड अर्थ के चारों ओर एक अनस्टेबल ऑर्बिट में चक्कर लगा रहा है। इसी वजह से नाम दिया गया है रिसर्चर्स के द्वारा इस एस्ट्रॉयड को मिनी मून, साइंटिफिक नेम है 2020 CD3। Asteroid का जो साइज है वो देखो कार के जितना है। इस एस्ट्रॉयड का डायमीटर 1.9 से लेके 3.5 मीटर के बीच है। एस्ट्रोनॉमर्स के द्वारा देखो ये भी कहा गया है, ये जो एस्ट्रॉयड या फिर मिनी मून है जो अभी अर्थ के चारों ओर एक अनस्टेबल ऑर्बिट में चक्कर काट रहा है, ये टेम्परेरी रूप से चक्कर काटेगा, यानी हमारा जो मून है उसकी तरह हमेशा अर्थ के चारों ओर ये चक्कर नहीं काटता रहेगा। क्यों ऐसा? देखो इसलिए है क्योंकि इस मिनी मून का जो ऑर्बिट है अर्थ के चारों ओर वो अनस्टेबल है, स्टेबल नहीं है। इस पॉइंट का मतलब ये है, मान लीजिए ये अर्थ है, एक चक्कर में इस एस्ट्रॉयड का जो ऑर्बिट है वो ये रहता है, अगले चक्कर में ये हो जाता है, अगले चक्कर में ये हो जाता है। इस प्रकार से अनस्टेबल ऑर्बिट है इस मिनी मून का अर्थ के चारों ओर। इसीलिए देखो फ्यूचर में ये जो एस्ट्रॉयड है वो एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच सकता है जिस पर मून की जो ग्रेविटेशनल फोर्स है या फिर सन की जो ग्रेविटेशनल फोर्स है अर्थ की ग्रेविटेशनल फोर्स से ज्यादा है। तो उस पॉइंट पर ये एस्ट्रॉयड जो है जिसको मिनी मून कहा गया है, ये अर्थ के ऑर्बिट को छोड़ देगा और मून या फिर सन की तरफ आकर्षित हो जाएगा। इसी वजह से एस्ट्रोनॉमर्स के द्वारा कहा जा रहा है अनस्टेबल ऑर्बिट होने की वजह से टेम्परेरी रूप से ये अर्थ के चारों ओर चक्कर काटेगा और उसके बाद अर्थ का जो ऑर्बिट है वो छोड़ देगा। इससे पहले भी C S S, C S S की क्या फुल फॉर्म है? कैटलिना स्काई सर्वे, इनके द्वारा दूसरी बार ये बॉडी डिस्कवर की गई है इस प्रकार की जो अर्थ के चारों ओर टेम्परेरी रूप से चक्कर काट रही है। 2006 में आर एच वन ट्वेंटी ये जो बॉडी डिस्कवर की गई थी ये भी टेम्परेरी रूप से अर्थ के चारों ओर चक्कर काट रही थी, लेकिन बाद में चक्कर काटना छोड़ दिया 2007 में। तो अगर यूपीएससी के द्वारा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है 2020 सी डी थ्री क्या है, तो अब आप आसानी से बता सकते हो ये एक एस्ट्रॉयड है जो अर्थ के चारों ओर अनस्टेबल ऑर्बिट में चक्कर काट रहा है। बी सही ऑप्शन है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल भारतीय आदिम जाति सेवक संघ से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? Union minister of tribal affairs ने हाल ही में all India tribal workers meet को इनाग्रेट किया। इस all India tribal workers meet को ऑर्गेनाइज किया गया था भारतीय आदिम जाति सेवक संघ के द्वारा, B A J double S. ये संघ देखो काफ़ी सारे वल्नरेबल सेक्शंस के लिए काम करता है, जैसे tribals, nomadic and semi nomadic people, विमुक्त जाति कम्युनिटी या फिर सोसाइटी के जो दूसरे कमजोर वर्ग हैं उनके लिए इस संघ के द्वारा काम किया जाता है। ये संघ वल्नरेबल सेक्शंस की social, cultural, educational and economic development के लिए काम करता है। ये भी इंश्योर करने की कोशिश करता है कि वल्नरेबल सेक्शंस के जो संवैधानिक राइट्स हैं, संविधान ने जो राइट्स दिए हैं वल्नरेबल सेक्शंस को, वो राइट प्रोटेक्टेड रहें और वो बाकी सिटीजन्स की तरह लाइफ व्यतीत कर सकें और देश की तरक्की में अपना योगदान दे सकें। पूज्य ठाकर बापा के द्वारा इस भारतीय आदिम जाति सेवक संघ को इस्टाब्लिश किया गया था। पूज्य ठाकर बापा जो हैं ये एक सोशल वर्कर थे, सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी के। ठाकर बापा महात्मा गांधी के क्लोज एसोसिएट थे, मतलब साथी थे। महात्मा गांधी ने ही इंस्पायर किया ठाकर बापा को कि वो ट्राइबल्स की गरीबी को ख़त्म करने के लिए काम करें और इसके अलावा अनटचेबल्स के लिए भी काम करें। तो इसी पर्पज़ के साथ ठाकर बापा के द्वारा भारतीय आदिम जाति सेवक संघ की स्थापना की गई थी। इस संघ के पहले प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जैसा आपको पता है, हमारे देश के पहले राष्ट्रपति भी थे। चलते हैं आगे। आर्टिकल ईज 3.0 के बारे में है। ईज का पूरा नाम है enhanced access and service excellence.
देखो, इस ईज 3.0 को लॉन्च करने का मकसद ये है smart tech enabled banking for aspiring India. मतलब ये इंश्योर करना एस्पायरिंग इंडिया के लिए जो बैंकिंग हो वो स्मार्ट हो और टेक्नोलॉजी इनेबल्ड हो। काफ़ी सारे कंपोनेंट्स हैं ईज 3.0 में। सबसे पहले हैं smart lending for aspiring India. इसके अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें हैं। डायल ए लोन, ताकि डायल करते ही लोन मिल जाए, बैंक्स आपके घर में आए आपको लोन प्रोवाइड करने के लिए। दूसरे नंबर पे, मतलब इसके अंदर काफ़ी सारे हैं smart lending for aspiring India के अंदर, जैसे credit at click, alternate database lending. और दूसरा कंपोनेंट है hard wiring sound banking through IT system. इसके अंदर काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं, जैसे collection and recovery management system, risk scoring and scrutiny platform. तीसरा कंपोनेंट है tech enabled ease of banking. पहला प्रोविजन है तीसरे कंपोनेंट में पाम बैंकिंग। पाम बैंकिंग में क्या है? End to end digital delivery of financial services, मतलब फाइनेंशियल सर्विसेज जो हैं पूरी तरह से डिजिटल हो सके, ये प्रयास किया जाएगा। और भी काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं तीसरे कंपोनेंट में। और लास्ट जो कंपोनेंट है वो है governance and outcome centric HR, board oversight for alignment of structure and processes with strategic goals, succession planning. Main देखो जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा ईज इनिशिएटिव का क्या मकसद है, तो आप बता सकते हो बैंकिंग को और ज़्यादा आसान बनाना ये मकसद है ईज इनिशिएटिव का। इसको हाल ही में यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा लॉन्च किया गया। ये सारी बातें इसी आर्टिकल में बोली हुई हैं। Next article Merkel cell polyoma virus से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? देखो मर्कल सेल कैर्सिनोमा जो है ये स्किन कैंसर होता है। काफ़ी रेयर और एग्रेसिव टाइप का ये स्किन कैंसर होता है मर्कल सेल कैर्सिनोमा। क्यों होता है? ओल्ड एज के कारण या फिर बॉडी अगर बहुत लंबे समय तक अल्ट्रावायलेट लाइट का सामना करती है या फिर इम्यून सिस्टम काफ़ी वीक होता है, इन रीजंस की वजह से ये स्किन कैंसर हो सकता है मर्कल सेल कैर्सिनोमा। अभी कंटेस्ट ये है national centre for biological science जो बेंगलुरु में है, इस सेंटर की टीम ने एक डायग्नोस्टिक सिस्टम को डेवलप किया है ताकि ये जो ट्यूमर होता है इस कैंसर में, उस ट्यूमर में मर्कल सेल पोलियोमा वायरस को डिटेक्ट किया जा सके। अगर वायरस का डिटेक्शन हो जाता है तो फिर ख़त्म किया जा सकता है वायरस को।
ये नई डेवलपमेंट हुई है। रिसर्चर्स ने एक ऐसे टेस्ट को डेवलप किया है जो कंडक्ट होगा CRISPR C A S twelve technology की सहायता से। ये जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी है, जीन को एडिट करने की टेक्नोलॉजी है। इस टेक्नोलॉजी की सहायता से वायरस को आइडेंटिफाई किया जा सकता है ट्यूमर में। जब टेस्ट कंडक्ट होगा तो जहां पे वायरस होगा वहां से रोशनी आने लगेगी, लाइट आने लगेगी थोड़ी बहुत, तो पता लग जाएगा वायरस एग्जैक्टली इस लोकेशन पर है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये डेवलपमेंट। सिस्टम का स्पेसिफिकली नाम है डिटेक्टर, पूरा नाम इस प्रकार से है DNA endonuclease targeted CRISPR trans reporter. System में देखो तीन कंपोनेंट्स हैं, आइडेंटिफायर, स्विच, रिपोर्टर। आगे थोड़ी बहुत और भी डिटेल्स हैं, लेकिन इतना ज़्यादा डीप में जाने की आवश्यकता है नहीं। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल पिगमेंट्री डिसऑर्डर से संबंधित है। क्या कंटेस्ट है? Regional centre for biotechnology Faridabad के रिसर्चर्स को सरकार के द्वारा तीन करोड़ साठ लाख की ग्रांट दी गई है ताकि regional centre for biotechnology Faridabad के जो रिसर्चर्स हैं वो पिगमेंट्री डिसऑर्डर्स की प्रॉब्लम के बारे में और ज़्यादा रिसर्च कर सकें। पिगमेंट्री डिसऑर्डर में क्या होता है, इस प्रकार से स्किन का डिसकलरेशन हो जाता है, मतलब स्किन का जो कलर है वो फेड हो जाता है। वैसे ये एक एग्जाम्पल मैंने आपको बताया पिगमेंट्री डिसऑर्डर का, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हो जाती हैं स्किन के साथ और ये सब पिगमेंट्री डिसऑर्डर्स में आते हैं। देखो और ज़्यादा बेसिक्स की बात करें, जो फिजियोलॉजिकल पिगमेंटेशन है ये एक प्रकार से डिफेंस मैकेनिज्म का काम करता है। इस डिफेंस मैकेनिज्म के अंतर्गत स्किन जो है वो प्रोटेक्ट रहती है हार्मफुल अल्ट्रावायलेंट रेडिएशन से, और अगर ये फिजियोलॉजिकल पिगमेंटेशन में किसी प्रकार की इनएफिशिएंसी आ जाती है तो स्किन फिर प्रोटेक्टेड नहीं रहती हार्मफुल अल्ट्रावायलेंट रेडिएशन से, स्किन पर प्रभाव पड़ता है जिसकी वजह से स्किन कैंसर भी हो सकता है। अभी तक कोई निश्चित इलाज उपलब्ध नहीं है पिगमेंट्री डिसऑर्डर्स का, और ज़्यादा रिसर्च की आवश्यकता है। इसीलिए सरकार ने तीन करोड़ साठ लाख की ग्रांट दी है regional centre for biotechnology Faridabad के रिसर्चर्स को कि वो इन डिसऑर्डर्स के बारे में और ज़्यादा रिसर्च कर सकें। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल राइडर एक्स के बारे में है। क्या कंटेस्ट है? देखो डीआरडीओ और आईआईएससी ने मिलकर बॉम्ब को डिटेक्ट करने के लिए एक नया डिवाइस डेवलप किया है जिसका नाम है राइडर एक्स। अगर यूपीएससी पूछ लेती है राइडर एक्स डिवाइस हाल ही में डेवलप किया गया था डीआरडीओ और आईआईएससी के द्वारा मिलकर, ये किस लिए यूज होता है, तो इसका आंसर होगा बॉम्ब को डिटेक्ट करने के लिए।
दो मीटर के डिस्टेंस से 20 एक्सप्लोसिव्स को, यानी 20 बॉम्ब्स को डिटेक्ट किया जा सकता है इस डिवाइस के द्वारा। कितने डिस्टेंस से? दो मीटर के डिस्टेंस से। डीआरडीओ की एक ब्रांच है high energy material research laboratory, यानी H E M R L. ये कहाँ पर है? ये पुणे में है। इस लेबोरेटरी के द्वारा, और जैसा हमने डिस्कस किया आई I S C जो बेंगलोर में है, इस इंस्टीट्यूट के द्वारा मिलकर राइडर एक्स को डेवलप किया गया है। एक साथ काफ़ी सारे एक्सप्लोसिव्स को डिटेक्ट किया जा सकता है जो छुपे हुए हैं इस डिवाइस के द्वारा। लोकल पुलिस, कस्टम्स या फिर दूसरी जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनके द्वारा इस डिवाइस का इस्तेमाल किया जा सकता है एक्सप्लोसिव्स को डिटेक्ट करने के लिए। देखो, ये जो डिवाइस डेवलप किया गया है इसलिए भी ये डेवलपमेंट सिग्निफिकेंट है क्योंकि हाल ही में जो टेररिस्ट अटैक्स हुए हैं उनमें एक्सप्लोसिव्स को डेवलप करने के लिए ऐसे इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है जो आसानी से अवेलेबल हैं, जैसे पेट्रोल, जिलेटिन की छड़ें, आरडीएक्स जैसे एक्सप्लोसिव्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है हाल ही में कंडक्ट हुए टेररिस्ट अटैक्स के लिए। तो ये जो डिवाइस है राइडर एक्स, ये होममेड एक्सप्लोसिव्स को भी डिटेक्ट कर सकेगा और टेररिस्ट अटैक की थ्रेट को अवॉइड करेगा। हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया राइडर एक्स के बारे में, चलते हैं आगे। आर्टिकल रेस 2020 के बारे में है। ये देखो, एक बड़ी इवेंट होगी जिसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इंडस्ट्री और एकेडमिया के साथ मिलकर। कब? अप्रैल में। रेस का पूरा नाम है responsible artificial intelligence for social empowerment 2020। ये इवेंट कब ऑर्गेनाइज होगी? अप्रैल में। मकसद क्या होगा इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करने का? मकसद देखो ये होगा, वर्ल्ड के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़े जो लोग हैं, मतलब वो लोग जिनको एक्सपर्टीज हासिल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, वो आएंगे इस इवेंट में, अपने आइडियाज़ का आदान प्रदान करेंगे, कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को फर्दर इस्तेमाल किया जा सकता है सोशल एम्पावरमेंट के लिए, इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए, काफ़ी सारे सेक्टर्स में डेवलपमेंट के लिए, जैसे health care, agriculture, education, smart mobility, इन सभी सेक्टर्स में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का स्मार्ट यूज़। इसके साथ साथ जब देखो ये इवेंट ऑर्गेनाइज होगी तो और ज़्यादा जागरूकता फैलेगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में, और ज़्यादा लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में अपना करियर बनाने के लिए आगे आएंगे, तो इससे इंडिया को काफ़ी फ़ायदा होगा। चलते हैं आगे।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है national consultation on the review of Beijing plus 25 Beijing declaration and platform for action BPFA कहते हैं हम। बीपीएफए इसके 25 इयर्स कंप्लीट हो चुके हैं, यानी सिल्वर जुबली हो गई है इसकी। यही सिल्वर जुबली को मार्क करने के लिए ministry of women and child development ने नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने एंड यूनाइटेड नेशंस वुमेन ने नेशनल लेवल पर रिव्यू करने की सोची है बीजिंग प्लस 25 को। ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं ये थ्री डिफरेंट बॉडीज। देखते हैं इसका मेन एम क्या है। इसका मेन एम है कि सोसाइटी, सिविल सोसाइटी को, वुमेन को और यूथ ऑफ इंडिया को एक दूसरे के करीब लेकर आना है। करीब लेकर आके ये लोग को ये समझाना होगा कि जेंडर इक्वालिटी क्या होती है और gender equality all walks of life में नीडेड है, जैसा कि एजुकेशन के और एम्प्लॉयमेंट, प्रमोशंस, इसमें जेंडर इक्वालिटी चाहिए। ये अवेयरनेस करने के लिए, ये सारी चीजें रियलाइज कराने के लिए ये तीन अलग-अलग बॉडी ने इसका रिव्यू दिया है प्लस बीजिंग 25 का। अब देख लेंगे हम पहले बीपीएफए है क्या। 1995 में ये स्टार्ट हुआ था, दैट्स द रीजन 25 इयर्स हो गए हैं अब 2020 में। ओके, बीपीएफए को अडॉप्ट किया गया था fourth world conference on women जब हो रही थी 1995 में, तब बीपीएफए को अडॉप्ट किया गया था। आई रिपीट, जब fourth world conference on women हो रही थी 1995 में, तभी बीपीएफए को अडॉप्ट किया गया था और आज 25 साल हो गए 2020 में। इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स में आते हैं कि एक्शंस किस तरह से लिए जाएं कि वुमेन को एडवांस किया जाएगा, यानी उनका एलिवेशन स्टेटस जो है उसको अपलिफ्ट करने के लिए किस तरह से एक्शंस की नीड है आजकल, और जेंडर इक्वालिटी को किस तरह से अचीव किया जाएगा। और तभी 12 क्रिटिकल एरियाज बनाए गए थे कि ये 12 क्रिटिकल एरियाज में विमेन को इक्वालिटी चाहिए, जैसा कि चाइल्ड मैरिजेस नहीं होना है, इस एटसेट्रा, डॉरी नहीं होना है, एटसेट्रा। 1995 में फोर्थ वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुई थी वुमेन की, जैसा अभी मैंने यहाँ पे बताया आपको। तो ये फोर्थ कॉन्फ्रेंस बीजिंग में हेल्ड की गई थी और इसमें ये एक one of the largest gathering हुआ था यूनाइटेड नेशंस का। देखिए, अगर ज्यादा लोग एक कॉन्फ्रेंस में या एक सेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, ये बताता है वो लेवल कौन सा होगा वो कॉन्फ्रेंस का। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं 1995 की fourth world conference on women कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि इसको बोला जाता है कि ये एक क्रिटिकल टर्निंग पॉइंट था। क्यों क्रिटिकल टर्निंग पॉइंट था? यहाँ पे पूरे वर्ल्ड का फोकस शिफ्ट कर दिया गया था जेंडर इक्वालिटी की ओर, एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन की ओर। ठीक है, ये हुआ था। यूनाइटेड नेशंस ने और भी तीन इसके अलावा कॉन्फ्रेंसेस की थी। पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी लोग की मेक्सिको सिटी में 1975 में। सेकेंड हुई थी कोपेनहेगन में 1980 में, और थर्ड वर्ल्ड वुमेन कॉन्फ्रेंस हुई थी नायरोबी में 1985 में, और फोर्थ हुई थी बीजिंग में 1995 में। ठीक है, और वर्ल्ड वाइड प्रोग्रेस इंप्लीमेंट करने के लिए इन इंप्लीमेंटेशन ऑफ बीपीएफए ये हुआ था एवरी फाइव इयर्स कमीशन जो है स्टेटस जाने की, वुमेन का स्टेटस क्या हो रहा है सोसाइटी में ये जाने की। और जितने भी बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस बॉडी है ये सब वुमेन इक्वालिटी की बात करेंगे, यानी जेंडर इक्वालिटी की बात करेंगे और वुमेन एम्पावरमेंट की बात करेंगे। लेकिन ये जो प्लेटफॉर्म है वो लीगली बाइंडिंग नहीं है, नॉट अ लीगली बाइंडिंग। क्यों? क्योंकि व्हाट इज बाइंडिंग? बाइंडिंग मतलब कंपलसरी हर किसी को करना पड़ेगा जो जो लोग पार्टिसिपेट करते हैं, ये होगा। It is not a legally binding, लेकिन ये एक गाइड प्रोवाइड करती है यूनाइटेड नेशंस गवर्नमेंट को और नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस को किस तरह से वुमेन अपलिफ्टमेंट के कार, काम करने हैं हमें सोसाइटी में। और ये पहली मर्तबा ऐसा हुआ कि लोग का फोकस कंप्लीटली शिफ्ट हुआ जेंडर इक्वालिटी पे, जैसा कि चाइल्ड मैरिजेस के ऊपर ध्यान देना है, फीमेल इन्फेंटिसाइड नहीं किया जाएगा, जेनिटल म्यूटिलेशन के अगेंस्ट में बात किया जाएगा, प्री नेटल सेक्स सिलेक्शन या अलाउ नहीं किया जाएगा सोसाइटी में, इस तरह की अवेयरनेस फैलाना शुरू किया गया। ओके, वहाँ नेक्स्ट आर्टिकल है MOUs for establishing Addu tourism zone. Recently India ने और मालदीव्स ने मिलकर फाइव एमओयू साइन किए हैं। क्यों? क्योंकि अड्डू टूरिज्म जोन एस्टैब्लिश करने के लिए कहां पे five islands of Addu atoll, ये मालदीव्स में आता है अड्डू अटॉल, वहां पे फाइव आइलैंड्स है, वहां पे टूरिज्म जोन बनाने के लिए इंडिया और मालदीव्स ने एमओयू साइन किए हैं। और सिक्स्थ एमओयू भी साइन हुआ है जो कि सेटअप करेगा बॉटल बॉटल्ड वाटर प्लांट, जिससे पानी लेते हैं। आप देखते होंगे कि हर जगह वाटर प्लांट्स बने हुए हैं जो फिल्टर पानी प्रोवाइड करते हैं। तो ये सिक्स्थ एमओयू यही बता रहा है कि होराफुशी, होराफुशी में एक बॉटल्ड वाटर प्लांट प्लांट किया जाएगा, सेटअप किया जाएगा। ये क्या है होराफुशी? ये एक इनहैबिटेड आइलैंड है, नॉर्थ मो, नॉर्थर्न मोस्ट एटॉल में आता है, जो कि हा अलीफ अटॉल इन मालदीव्स में है। ये ऑल जितने भी सिक्स प्रोजेक्ट्स है, सिक्स एमओयू से वो ग्रांट करते हैं projects fall under India's high impact community. ये जितने भी प्रोजेक्ट्स है, सिक्स प्रोजेक्ट्स, ये कहाँ पे आते हैं? High India community development scheme में।
Now the question is HICDP constitute कब हुई थी? HICDP constitute हुई थी with an aim, important dimensions लेकर आना है, development of partnership between India and Maldives. India और मालदीव्स के पार्टनरशिप को डेवलप करने के लिए HICDP constitute किया गया था और प्रोजेक्ट्स भी कॉन्स्टिट्यूट किए गए थे, प्रोजेक्ट्स भी बनाए गए थे कि आज फिलहाल कम्युनिटी को क्या क्या चीज की नीड है उसके बेसिस पर। अड्डू अटोल को सीनो अटोल भी कहा जाता है, ठीक है। Addu atoll also known as Seenu atoll, जो कि southern most atoll of the Maldives है। आ रहा है समझ में? एंड एटॉल इज, एटॉल बोलते हैं किसको? ये रिंग शेप्ड कोरल रीफ होता है, ठीक है। ये थोड़े कोरल रीफ, कोरल रीफ पता होगा आपको, आप ज्योग्राफी में पढ़े होंगे कोरल रीफ क्या होता है। या एटॉल जो है ये रिंग शेप्ड होगा, इस तरह से रिंग तरह का शेप होगा और इसको सराउंड किया जाता है बाय द वाटर, ठीक है। अगर देखें आप, ये आइलैंड है और इसको चारों ओर से from all the all the sphere water cover कर रहा है, तो इसको लगून कहा जाता है। इसके अलावा there are small lakes, Addu atoll में स्मॉल लेक्स भी होते हैं, वेटलैंड भी होते हैं, मार्शी टरो फील्ड्स भी होते हैं। A tropical plant primarily for its edible corms, that is root vegetable, इसको बोलते हैं मार्शू, मार्शी टोरो फील्ड्स। ये बहुत ज्यादा यूनिक है अड्डू अटोल में। अड्डू अटोल में क्या यूनिक है? मार्शी, मार्शी टारो फील्ड्स बहुत ज्यादा यूनिक है। इसकी खूबसूरती अड्डू अटोल की दिख के आती है मार्शी टारो फील्ड से। और अटोल इसलिए भी फेमस है क्योंकि यहाँ पे एक अर्लीस्ट सेटलमेंट्स पाए जाते हैं जो कि हमारी कंट्री ने रिकॉर्ड किए हैं। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है स्पाइस प्लस वेब फॉर्म। ये एक पोर्टल जैसा है या पोर्टल ही है, मैं बताऊं। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स ने ये लॉन्च किया है स्पाइस प्लस। इसका फुल फॉर्म देखें क्या है, simplified proforma proforma for incorporating companies electronically plus. इसको बिजनेस को इजी करने के लिए इंडिया में स्पाइस प्लस लॉन्च किया गया है। इसका मेन एम है, अगर इन अदर वर्ड्स में समझाऊं आपको, तो सिंगल विंडो क्लियरेंस जैसा होगा ये, कि आसानी होगी अगर कोई भी बिजनेस करना चाह रहा है इंडिया में, उसको आसानी प्रोवाइड की जाएगी। जैसा कि यहाँ देखा आप, जिसको इशू किया गया है ease of doing business initiative के पार्ट जैसा, जैसा कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में ये प्रोवाइड करना है कि हर कोई आके इंडिया में अच्छा आराम से बिना कोई पेपर वर्क के, एक ही पेपर वर्क होगा, that is what we call it as single window clearance. ठीक है, एक जगह से ही क्लियरेंस लेना है, ज्यादा आपके ऊपर बोझ नहीं डाला जाएगा। As a part of ease of being, ease of doing business initiative इसको लॉन्च किया गया है स्पाइस प्लस वेब फॉर्म को, जो कि इंटीग्रेट करेगी ten services from various other ministries and departments into one form. सब चीजें दस सर्विसेज आपको एक ही फॉर्म में, एक ही पोर्टल में मिला, मिले, मिलेगी। और ये कोलैबोरेशन होगा किसका, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का एंड लेबर and employment का, department of revenue and Maharashtra government का। इतना नहीं बल्कि और भी बंच ऑफ सर्विसेज ये प्रोवाइड करती है स्पाइस प्लस वेब फॉर्म, जैसा कि इनकॉर्पोरेशन, बिजनेस इनकॉर्पोरेशन कर देना है, या डी आई एन नंबर, इसको बोलते हैं हम डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर, अलॉटमेंट करना है, मैंडेटरी इश्यूज करना है, मतलब mandatory issues like permanent account number, PAN card जो बोलते हैं हम पान नंबर, वो G S T I N services, G S T I N number provide करना है, ये सब होगा। इसके अलावा भी देखें आप, एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन भी मिलेगा, मतलब ई पी एफ भी मिलेगा ये लोग, और इनको इंश्योरेंस भी मिलेगी। एज एन एम्प्लॉय जो इंश्योरेंस मिलता है, ई एस आई सी कहते हैं हम, एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, उसके और भी रजिस्टर किया जाएगा ये जितने भी एम्प्लॉयज होंगे उन लोगों को। India has improved its ranking, ranking to the sixty third spot on the World Bank ease of doing business 2019 के सर्वे के हिसाब से, आउट ऑफ 190 कंट्रीज। ये बहुत अच्छा मुकाम है हमारा, और ज़्यादा ये इसको, अ, और कम करने के लिए रैंक को हमने ये इस तरह से बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं। बिजनेस को इंडिया में बहुत ज़्यादा ईजी बनाना है as a part of ease of doing business. So, so government का टारगेट ये है, गवर्नमेंट का टारगेट होगा कि फिफ्टियथ स्पॉट तक पहुंचे जल्द से जल्द।
तो इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.